भिंडी का ये नए टाइप का रेसिपी ना आप एक बार अगर बना लोगे, हर बार इसी को ही बनाना चाहोगे, मेरी गारंटी है, मैं गारंटी देती हूँ। सबको पसंद आएगा, सब मांगेगा इसी को बनाने के लिए कहेगा और आप भी पसंद करेंगे। अगर रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें और चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब करने ना भूलें। तो चलिए देर किस बात की, इसके बनाना पसंद में चलते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ करीब 300 ग्राम भिंडी ली हूँ और भिंडी जब भी पकाए आप सबसे पहले धो ले उसके उसके बाद कट करें। तो ऐसा टाइप में थोड़ा बड़ा साइज़ में मैं काट के रखी हूँ इसको, आप चाहे तो और थोड़ा सा छोटा साइज़ कर सकते हो। ऐसा आपको सबसे पहले काट कर लेना है। उसके बाद हम मैरिनेट करेंगे भिंडी को। तो भिंडी को मैरिनेट करने के लिए हम सबसे पहले इस यहाँ डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, हल्दी पाउडर थोड़ा सा, लाल मिर्च का पाउडर और हम डालेंगे यहाँ बेसन। हाँ, बेसन हम यहाँ दो चम्मच डाल रहे हैं। दो चम्मच बेसन डालने का बाद हम इसको मैरिनेट करेंगे सारे मसाला के साथ, एक साथ में मिक्स करेंगे। इस, इसमें अब बिल्कुल पानी नहीं दी हूँ मैं, क्योंकि जो नमक इसमें डाली हूँ वो अपना पानी छोड़ता है, इसलिए हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। तो इसे कवर करके हम 10 मिनट मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। 10 मिनट बाद देखिए ये मैरिनेट हो चुका है। अब हम चलेंगे इसको चूल्हा के पास लेके। तो चूल्हा में सबसे पहले मैं कढ़ाई बिठा दी थी और इसमें तेल डालेंगे और तेल डाल के मैं इसको सबसे पहले फ्राई करेंगे। ज़्यादा फ्राई इसको नहीं करना है, बस इसको एक मिनट हाई फ्लेम पे इसको हम एक से डेढ़ मिनट हाई फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे। देखिए इसका कलर हल्का सा चेंज होगा, ज़्यादा चेंज नहीं होगा। अब देख लीजिए वीडियो में, तो ऐसा ही इसका कलर रहेगा। आप ज़्यादा इसको फ्राई मत करें। तो इसको मैं उठा ली हूँ। आप कढ़ाई में और थोड़ा सा एक्स्ट्रा तेल डाली हूँ और इसमें जीरा और प्याज डाल दी हूँ। एक मीडियम साइज़ का प्याज इसमें काफ़ी है। आप थोड़ा बड़ा साइज़ का प्याज भी ले सकते हो। और प्याज देने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा नमक दे दूँगी ताकि नमक में जल्दी सॉफ्ट हो जाता है प्याज। और आप नमक ध्यान से डालें क्योंकि मैरिनेट का टाइम नमक डाली थी। अब हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। और जब भी आप मसाला डालें गैस का फ्लेम आप धीमे कर दें और अगर सूख जाए तो थोड़ा सा पानी डालें, क्योंकि नहीं तो आपका जो मसाला है वो जल सकता है। अब हम धनिया पाउडर और ज़रा सा जीरा पाउडर इसमें डाल दिए हैं और मसाला को हम भूनेंगे। यहाँ मसाला को हम थोड़ा सा भून लेंगे और देखिए पानी सूख गया है बोल के मैं और फिर थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। आपके पास अदरक लहसुन का पेस्ट ना हो तो आप घीस ले और उसमें भी चलेगा। तो इसको अदरक लहसुन को हल्का सा भून लेंगे ताकि इसका स्मेल चला जाए, कच्चापन चला जाए। और भूनने के बाद इसमें हम फ्राई किए हुए भिंडी को डाल देंगे और मसाले के साथ एक साथ में मिला लेंगे। देखिए एक साथ में मिला लेने का बाद हम इसमें पानी डालेंगे और पानी आप एक साथ में ज़्यादा ना डालें, एक कप करीब मैं यहाँ पानी डाली हूँ।
और पानी डाल के अच्छा तरह से हम मिक्स कर लेंगे। और मिक्स कर लेने का बाद हम कवर कर देंगे। डेढ़ से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। डेढ़ मिनट बाद मैं यहाँ थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर ली हूँ, कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है टोटली। आप चाहे तो यहाँ कसूरी मेथी आपके पास है वो भी दे सकते हो। अब फिर कवर करके मैं धीमे आंच में इसको दो मिनट पकाऊंगी और दो मिनट बाद हम इसको कवर खोल के देख लेते हैं, चेक करेंगे। देखिए दो मिनट हो चुका है। आप देखिए इसको मैं सामने से दिखा रही हूँ। और देखिए मैं गैस का फ्लेम अभी बंद कर दी हूँ। और देखिए ये कितना क्रीमी सी है ना, कितना क्रीमी सी लग रहा है। इसमें मैं दही नहीं डाला लगा डाली हूँ, कुछ नहीं, फिर भी ये कितना क्रीमी सी ज़बरदस्त लग रहा है। यकीन मानिए आपको पता ही नहीं चलेगा, इतना मज़ेदार बनता है। आप अगर एक बार कम से कम नहीं बनाओगे, एक बार बना लोगे तभी आपको पता चलेगा ये इतना मज़ेदार बनता है। आप सच में कहेंगे कि वाह ये इतना मज़ेदार बनता है, पहले तो नहीं पता था। तो फिर देर किस बात की, इसे आप बना लीजिए फटाफट और मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए आपको कैसा बना है और ये रेसिपी कैसा लगा है। आप मेरे चैनल पर नहीं हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं ऐसे ऐसे नए रेसिपी टिप्स के साथ लाते रहती हूँ। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कई नए रेसिपी के साथ। तब तक आप खुश रहिए। अल्लाह हाफिज़।